नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं अपने इस नए और ताज़े वीडियो में। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे औषधि पौधे के बारे में बताएंगे जो कि छोटा सा पेड़ होता है, मध्यम आकार का एक पेड़ होता है और सबको इसको घर आंगन में भी लगा लेते हैं, मंदिरों में भी ये लगा मिल जाता है और जंगलों में भी ये उत्पन्न होता है। वैसे तो हमारा देश भारतवर्ष अनेक प्रकार के पेड़ पौधे वनस्पतियों का देश है, लेकिन हमारे आसपास जो भी जड़ी बूटियाँ, जो भी पेड़ पौधे पाए जाते हैं, वह हमारी बीमारियों को दूर करते हैं। ऐसे ही ये जड़ी बूटी है, ये पौधा है जिसके बारे में आज मैं आपको बताऊंगा। इसको हरी का श्रृंगार कहा जाता है, यानी कि इसको हर श्रृंगार के नाम से जानते हैं, पहचानते हैं। हर श्रृंगार एक नहीं अनेक बीमारियों को दूर करता है। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, ऐसा करने से हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है और नई नई जानकारी आप तक पहुंचाता रहता हूं। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। दोस्तों, घाव को भरना हो तो आप हर श्रृंगार का प्रयोग कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, घाव को भरने के लिए हर श्रृंगार का प्रयोग करते हैं तो हर श्रृंगार घाव को भरता है। यानी कि आपको कहीं पर भी अगर चोट लग जाए और घाव हो गया हो तो इस घाव को भरने के लिए आप हर श्रृंगार के पत्तों को पीस लीजिए और पीस करके लेप तैयार कर लीजिए। जो घाव जल्दी नहीं भरते उनमें हर श्रृंगार के पत्तों का पिसा हुआ लेप अगर लगाते हैं ना तो घाव शीघ्र अतिशीघ्र भर जाते हैं। बवासीर की अगर समस्या है तो बवासीर की समस्या को भी हर श्रृंगार दूर करता है। बवासीर के उपचार में हर श्रृंगार का आप कैसे प्रयोग करेंगे वह ध्यान से सुन लीजिए। ये पत्तियां ले लीजिए, आपको चार से पाँच पत्तियां लेनी है, या फिर आपको अगर चार से पाँच पत्तियां लेते हैं तो ऐसे ही दांतों तले दबा करके और चबा चबा करके खाली पेट हर श्रृंगार की पत्तियों को सेवन कर जाना। ऊपर से आपको हल्का कुनकुना पानी सेवन कर लेना है। ऐसा करने से बवासीर दूर हो जाती है। या फिर आप ऐसा करें कि इसका जो <clears throat> हर श्रृंगार का एक बीज होता है ना, जो फल होते हैं, फल में जो बीज निकलता है, तो हर श्रृंगार का एक बीज अगर प्रतिदिन आप सेवन करते हैं तो भी बवासीर रोग ठीक हो जाता है। इसके अलावा इस बीज का जो लेपन अगर आप गुदा मार्ग पर करते हैं तो इससे बवासीर में राहत मिलती है और मस्से भी मुरझा जाते हैं। दोस्तों, जिन्हें सूखी खांसी आती है तो सूखी खांसी को दूर करने के लिए आप हर श्रृंगार की पत्तियों का सेवन कर सकते हैं। बार बार चलने वाली सूखी खांसी या गले में खिंच-खिंच या खराश अगर पैदा हो रही है तो आप हर श्रृंगार की पत्तियों को पीस लीजिए और कपड़े से छान करके रस निकाल लीजिए। फिर आप इस रस में एक चम्मच शहद मिलाते हैं तो आप अगर शहद मिला करके सेवन करते हैं तो सूखी खांसी और कफ वाली खांसी जड़ से ख़त्म हो जाती है। साथ ही साथ यह दर्द और सूजन के उपचार में काम करता है।
हर श्रृंगार एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर होता है। यह दर्द और सूजन को कम करने में मदद करता है। कई तरह के दर्द निवारण आयुर्वेदिक औषधियों में हर श्रृंगार का प्रयोग किया जाता है। इसलिए आप चोट हो, मोच हो या फिर दर्द और सूजन हो, ऐसे में आप हर श्रृंगार के जो <clears throat> पत्ते होते हैं, इसमें हर श्रृंगार के पत्ते और अदरक दोनों को पीस करके आप पेस्ट बनाइए, लेप बनाइए और फिर आप लगा दीजिए आप अपने चोट पर, मोच पर, दर्द और सूजन पर, तो यह ज़बरदस्त असर करता है। इसके साथ ही साथ दोस्तों, यह रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी कि प्रतिरोधक क्षमता को यह बढ़ा देता है। हमारे शरीर में एक प्रतिरोधक क्षमता होती है जिससे कोई भी रोग हो, छोटे या बड़े, वो आसानी से अटैक नहीं कर पाते। लेकिन जिनकी इम्यूनिटी पावर यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर होती है, वे शीघ्र ही अनेक बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। तो हर श्रृंगार के पत्तों का रस या फिर पत्तों की चाय बनाकर अगर नियमित रूप से पीते हैं तो शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और शरीर हर प्रकार के रोगों से लड़ने में सक्षम हो जाता है। इसके अलावा पेट में कीड़े हो गए हों या फिर गंजापन हो या स्त्री रोग में विशेष लाभ करता है। अब चलिए इसके फ़ायदे बता देते हैं स्त्री रोगों में, जिन्हें लिकोरिया की शिकायत रहती है। लिकोरिया की समस्या एक आम समस्या हो गई है आजकल के भागदौड़ भरी धूप में। जो आजकल खान पान है ना, बहुत बेकार का है। इससे बहुत जल्दी लिकोरिया की समस्या यानी कि पेशाब के माध्यम से जो लिसलिसा पदार्थ गिरता है ना, वो बहुत ही बेकार का होता है। तो लिकोरिया को दूर करने के लिए आप इसके पत्तियों को पीस करके एक कपड़े से छान करके एक चम्मच रस निकाल लीजिए और एक चम्मच आपको लेना शहद। दोनों को अगर सेवन करते हैं तो लिकोरिया के लिए रामबाण साबित होता है। बशर्ते आपको 10 से 15 दिन सेवन करना, फिर देखिएगा कमाल, ज़बरदस्त इफेक्टिव, ज़बरदस्त लाभकारी होगा। इसके साथ ही साथ पुरुषों में आई कमजोरी, नपुंसकता, शीघ्र पतन और नाइटफॉल जैसी समस्याओं को जड़ से खत्म करने का अद्भुत अविश्वसनीय इसका प्रयोग है। आपको करना क्या है, आपको ले लेना है हर श्रृंगार के बीज। हर श्रृंगार के जो फल आते हैं ना, तो हर श्रृंगार के बीज, हर श्रृंगार की जड़ की छाल, हर श्रृंगार के बीज, हर श्रृंगार की जड़ की छाल और सेमल के फूल, इन सभी को बराबर मात्रा में लीजिए और पीस करके चूरन तैयार करिए। जो चूरन निकलता है ना, उस चूरन को हर श्रृंगार के पत्तों के स्वरस में फेंट करके गोलियां बना लीजिए मटर के बराबर। उन गोलियों को अगर आप दो गोली सुबह, दो गोली शाम अगर दूध के साथ सेवन करते हैं, दूध अगर ना भी मिले तो आप फिर गुनगुने जल के साथ सेवन कर सकते हैं। ऐसा करने से आपका ये जो मर्दांगनी क्षमता बढ़ती है, नाइटफॉल, शीघ्र डिस्चार्ज, नपुंसकता की समस्या जड़ से खत्म हो जाती है। बहुत ही पावरफुल, बहुत ही गुणकारी है। साथ ही साथ अस्थमा की जो समस्या है ना, तो अस्थमा यानी कि श्वास संबंधी रोगों में भी हर श्रृंगार का प्रयोग किया जाता है। जिन्हें श्वास फूलती है, चलने फिरने में दिक्कत होती है, अगर आपको ये समस्या आम हो गई है तो आप सांस संबंधी शिकायत को दूर करने के लिए हर श्रृंगार का जो पेड़ होता है ना, उसकी छाल निकाल लीजिए, छाल का चूर्ण बनाइए और पान के पत्ते में डालकर खाते हैं तो आपको बहुत अच्छा प्रयोग होता है। यह प्रयोग सुबह और शाम दोनों टाइम प्रयोग करिएगा। हाथ पैरों में दर्द हो, मांसपेशियों में दर्द और खिंचाव हो रहा है तो हर श्रृंगार के पत्तों के रस में बराबर मात्रा में अगर अदरक का रस मिला करके और चूरन मिला करके आप किसका, मेथी का चूरन मिला करके गोलियां बनाते हैं और एक से डेढ़ गोली या दो गोली सुबह शाम सेवन करते हैं तो सभी प्रकार के बात रोग का जड़ से शमन हो जाता है। बहुत ही अद्भुत, बहुत ही चमत्कारी, बहुत ही गुणकारी है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।